ये बैठक है और सीटों के प्रभारी मंत्री, संगठन पदाधिकारी वो भी मौजूद रहेंगे। सेक्टर बूथ से लेकर प्रबंधन तक की समीक्षा होगी। उपचुनाव से जुड़े मंत्री पदाधिकारी को बुलाया गया है। BJP की अहम बैठक में कई अहम मुद्दे होंगे, आगे की रणनीति स्ट्रेटजी बनाई जाएगी। तो सीटों के प्रभारी मंत्री और संगठन पदाधिकारी मौजूद है। हमारे साथ अभिषेक जुड़ चुके हैं। अभिषेक, क्या कुछ अपडेट देखिए कि अब आगे उपचुनाव भी होने वाले हैं, संगठनात्मक तौर पर भी ये बैठक चल रही है।
जी हाँ, देखिए एक खास बात यह है कि केंद्रीय चुनाव चुनाव अधिकारी BJP की तरफ से जो नियुक्त किए गए हैं राधा मोहन सिंह, वो भी मौजूद हैं। आने वाले वक्त में दिसंबर के बाद माना जा रहा है कि BJP के संगठन में केंद्रीय स्तर से लेकर के प्रदेश स्तर तक बदलाव होगा और जैसे ही ये सदस्यता अभियान खत्म होगी उसके बाद चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो जाएगी। और उसी सिलसिले में आज की ये बैठक हुई कि कैसे सदस्यता अभियान को आगे ले जाया जाए। दूसरा, तेरह विधानसभा के उपचुनाव होने हैं, उस पर पार्टी का क्या रुख होगा, जो सिलेक्टिव कैंडिडेट्स हैं, जो ऐसे प्रत्याशी जिनको चुना जाना है, जिन पर प्रत्याशी प्रत्याशी बनाया जाना है, वो कौन हो सकते हैं। तो दो अहम आज मीटिंग हो रही हैं जिनका जिनका मोटिव यही है कि सदस्यता अभियान के बाद चुनाव की प्रक्रिया कैसे होगी और दूसरा कि विधानसभा के जो उपचुनाव होने हैं तेरह सीटों पर उसका स्वरूप क्या होगा। और इसी को लेकर के मीटिंग हो रही है। हालांकि दो दिन पहले ये बैठक होनी थी, लेकिन तब UP BJP के अध्यक्ष घायल हो गए थे, उनके हाथ में चोट आ गई थी, इसलिए ये मीटिंग नहीं हो पाई थी। आज ये बैठक हो रही है और खास बात यह कि केंद्रीय निर्वाचन अधिकारी भाजपा के राधा मोहन सिंह भी आज की बैठक में मौजूद हैं।
जी अभिषेक, और कौन कौन से अहम मुद्दे होंगे जिन पर आज बातचीत हो सकती है इस बैठक में?
देखिए, यही सबसे खास बात है कि BJP ने तय किया है कि 20 फीसदी इस बार सदस्यों की संख्या बढ़ाना है, यानी जो एग्जिस्टेंस है, जो मौजूदा सदस्यों की संख्या है, उसमें 20 फीसदी इजाफा करना है। ये प्रक्रिया लंबे समय से चलती चली आ रही है। 20 फीसदी कैसे इजाफा हो, संगठन का स्वरूप कैसे तय किया जाए, क्योंकि चुनाव भी होना है। तो इन ये आज का मीटिंग का जो सबसे अहम बात है।
बहुत बहुत शुक्रिया अभिषेक, अभिषेक इस खबर से जुड़ी हमें जानकारी देने के लिए।